Rajasthan के Kota में निजी तौर पर ट्यूशन पढ़ाने वाले शिक्षक ने अपने ही घर में पंद्रह वर्षीय छात्रा की कथित तौर पर हत्या कर दी। पुलिस ने बताया कि आरोपी अट्ठाईस वर्षीय गौरव जैन घटना के बाद से फरार चल रहा है और उसके खिलाफ हत्या का मुकदमा दर्ज कराया गया है। पुलिस ने बताया कि कक्षा नौवीं की छात्रा जैन से बीते तीन सालों से ट्यूशन पढ़ रही थी। इस घटना के बाद से परिजन रामपुरा थाने में डटे हुए हैं, जो छात्रा की हत्या के आरोपी को गिरफ्तार करने की मांग कर रही है। रामपुरा के व्यापारियों ने आज बाजार बंद रखा है।
है पंद्रह साल के करीब, वो अपने घर के पिछवाड़े में एक अपने परिवार के परिचित के यहाँ पे ट्यूशन पढ़ने जाती थी। रोज ग्यारह बजे साढ़े ग्यारह बजे तक वापस लौट के आ जाती थी। आज लौट के नहीं आई तो उसके परिजनों ने उससे संपर्क किया तो टीचर ने बताया कि आज वो करीब एक बजे के आसपास आएगी। जब वो समय पर नहीं आई तो उसके पिताजी वहाँ उसकी तलाश में गए, वहाँ बच्ची मिली नहीं। उसी दौरान उन्होंने तहकीकात की तो उसकी चप्पल वहाँ पे पड़ी हुई मिली जिस कमरे में वो बच्ची ट्यूशन पढ़ती थी। बाद में उनको शक हुआ तो ताला तोड़ के जब उसको खोला तो बच्ची के फंदा लगा हुआ था और जो हालात थे उससे लग रहा है कि बच्ची का मर्डर किया गया है। इसकी सूचना तत्काल पुलिस को मिलते ही वहाँ मौके पे पुलिस पहुंची, एफ एस एल टीम को बुलाया गया, बच्ची बॉडी को हॉस्पिटल में शिफ्ट किया गया। जब वो बॉडी को लेके आया गया था तो तब तक बच्ची की डेथ हो चुकी।
चलिए इसी खबर पर अधिक अपडेट के साथ सहयोगी प्रणय विजय Kota से फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। प्रणय, देखिए जो मामला सामने आया है, प्रकरण ये क्या है, आखिर जो जानकारी फिलहाल सामने आ रही है उसमें ये कि ट्यूशन पढ़ने जिस घर में छात्रा जाती थी उसी में उसका शव मिला और हत्या का आरोप उसके ट्यूशन टीचर पर है। क्या जानकारी अभी आपके पास?
जी जयती, ये एक्चुअली में भरोसे का कत्ल है।
बिल्कुल।
जिस पर विश्वास किया था उसी ने कत्ल कर दिया। और Kota शिक्षा नगरी के नाम से विख्यात है, वहां पर ऐसी घटनाओं ऐसी घटना ने पूरे शहर को आक्रोशित कर दिया है।
हम्म बिल्कुल।
ट्यूशन टीचर ने बालिका की हत्या कर दी, फिर फंदे पर उसको लटकाया और फरार हो गया।
हम्म
आरोपी ने पहले से प्लानिंग कर रखी थी, छात्रा को अकेले में घर में बुलाया।
हम्म
वो छात्रा लगातार उसके यहाँ ट्यूशन पढ़ने जाती थी।
जी।
ट्यूशन टीचर ने सबूत मिटाने के लिए गले में रस्सी का फंदा डालकर कमरे की खिड़की में बालिका को लटका दिया। इसके बाद आरोपी कमरे में ताला लगाकर फरार हो गया। उसने दुष्कर्म का प्रयास भी किया बालिका के साथ में, लेकिन अभी ये क्लियर नहीं हो पाया है कि दुष्कर्म उसने कर पाया या नहीं कर पाया, लेकिन फिलहाल जो चीजें सामने आ रही हैं उससे आरोपी जो टीचर है वो फरार हो गया है।
जी। हम्म
उसको पकड़ने के गला घोंटकर उसने हत्या कर दी बालिका की। गौरव जैन उसका नाम बताया जा रहा है, पुत्र जिनेंद्र जैन, उसने हत्या कर दी और साक्ष्य मिटाने के लिए वो फरार हो गया।
जी।
पुलिस ने अलर्ट जारी कर दिया है। जिला पुलिस अधीक्षक केसर सिंह शेखावत हैं, उनसे हमारी लगातार अपडेट पे बात चल रही है, तो उन्होंने बताया है कि सत्रह जो सी आई हैं पूरे Kota शहर के जितने भी सी आई हैं और जितने भी डी एस पी हैं उन सबको दिल्ली, जयपुर और अलग अलग टीमें गठित करके रवाना कर दिया गया है।
हम्म हम्म
Kota शहर में जो रिजर्व पुलिस का जो जाब्ता था उसको भी तैनात किया गया है और जो साइबर टीम है उसको भी तैनात कर दिया गया है। मतलब पूरा Kota शहर की पुलिस सिर्फ गौरव जैन को ढूंढने में लगी हुई है, लेकिन फिलहाल गौरव जैन का कोई सुराग हाथ नहीं लगा है क्योंकि उसने अपना मोबाइल बंद कर दिया गया है, बंद कर दिया है। पुलिस ने जो उसको ट्रेस किया तो जो शहर में कैमरे लगे हुए हैं, अभय कमांड सेंटर से पता लगा है कि जो वो स्टेशन एरिया तक उसको देखा गया था, उसके बाद वो गायब हो गया है।
जी। हम्म हम्म
लेकिन फिलहाल पुलिस लगातार उसको ढूंढ रही है। अभी जो सरगर्मी है पूरी रात भर जो कोतवाली, रामपुरा कोतवाली थाने का ये मामला है, उसके बाहर परिजन और जो व्यापारी हैं उस इलाके में, सबसे पुराना मार्केट है रामपुरा Kota शहर का, तो वहां के पूरे व्यापारी लामबंद होकर पूरी रात से डटे हुए हैं।
जी।
आज सुबह से इन्होंने लगातार पूरे सड़क पे धरना प्रदर्शन किया हुआ है। Kota व्यापार संघ के अध्यक्ष जो क्रांति जैन है, उन्होंने घोषणा की है उसी धरने पे आज कि अगर आज की तारीख में उस हत्यारे को गिरफ्तार नहीं किया जाता है तो Kota को अनिश्चितकालीन रूप से बंद किया जाएगा।
जी। हम्म
लेकिन समस्या ये है, जो जिस पर विश्वास किया उसी ने कत्ल कर दिया। बालिका की हत्या से पूरा परिवार हतप्रभ रह गया। बालिका के पिता बोले थे, उनसे कल A1TV की बात हुई थी कि उन्होंने कहा था कि जिस पर विश्वास किया है उसी ने बेटी की हत्या कर दी। अपनी बेटी को डेड बॉडी देखकर माता पिता का बुरा हाल था। पिता रुंधे गले से बोल रहे थे कि अच्छा ये जो बच्ची है वो पढ़ाई में बड़ी तेज थी, अव्वल आती थी, उसे स्कूटी भी मिली थी।
बिल्कुल।
तो इस तरीके से जो देखा गया है, ट्यूशन पढ़ने गई है, वो ट्यूशन टीचर ही परिचित था, उस पर बहुत भरोसा करते थे, उसी को अकेला छोड़कर परिजन शादी में चले गए थे और ये उसने एक बड़ा हादसा Kota में किया। जी जयती।
जी प्रणय, आपने जानकारी दी थी कि साजिश के तहत उसका मर्डर किया गया, पहले से प्लानिंग थी उस व्यक्ति की कि ऐसा ऐसा करना है उसे। क्या वो व्यक्ति अपने परिवार वालों के साथ रहता था या फिर अकेला रहता था? चूंकि जानकारी पुलिस ये दे रही थी, अभी हमने सुना बाइट में कि जो पीड़िता थी उसके घर के पीछे वाला मकान ही उसका है, ज्यादा दूरी भी नहीं है उसके मकान में, तो यकीनन जो एक आपसी संबंध है पारिवारिक जो तौर पर वो रहा होगा यहाँ पर।
जी जी, पारिवारिक संबंध है। छात्रा के परिजनों का कहना है कि वो गौरव को पारिवारिक सदस्य रूप मानते सदस्य मानते थे।
हम्म
उसने सिर्फ छात्रा की हत्या नहीं की बल्कि परिजनों और समाज के विश्वास का भी कत्ल किया है।
बिल्कुल।
उसके बेटी की लाश देखकर पिता का बुरा हाल था और जो गौरव है वो उसके पीछे रहता था, धार्मिक प्रवृत्ति का व्यक्ति था, रोज मंदिर जाता था।
हम्म
समाज बंधुओं का जो कहना है, जैन समाज के लोगों का, वो धार्मिक प्रवृत्ति का था और इवन धर्म की पढ़ाई भी करवाता था। वो रोजाना मंदिर आता जाता था। उसके दोस्तों और पुलिस से लगातार पुलिस पूछताछ कर रही है तो किसी को विश्वास नहीं हो रहा है कि गौरव जैन जो इस प्रवृत्ति का व्यक्ति था, उसका कोई आपराधिक रिकॉर्ड नहीं है, उसने ऐसा कार्य किया।
हम्म
लेकिन जिस तरीके से घटनाएं सामने आ रही हैं उस हिसाब से ये लग रहा है कि ये पूरी सोची समझी साजिश थी, क्योंकि सुबह साढ़े दस बजे छात्रा अपने घर से ट्यूशन पढ़ने के लिए आरोपी के घर गई, वो अमूमन साढ़े ग्यारह बजे लौट आती थी।
हम्म जी।
साढ़े ग्यारह बजे आरोपी के परिजन दोपहर करीब साढ़े ग्यारह बजे तक जब बच्ची घर नहीं आई तो उन्हों लगा कि तलाश की जानी चाहिए।
हम्म
तो एक बजे बेटी के घर नहीं पहुंचे तो उसके पिता परेशान हुए और उन्होंने टीचर के घर पे जाके उसको मालूमात की, तो जहां उसके हाथ पैर बंधे हुए दिखे तो वो होश खो बैठे।
जी।
उसके बाद उसे लेकर वो अस्पताल दौड़े। दो बजे दो बजे से ढाई बजे के बीच में परिजनों ने पुलिस को सूचना दी। पुलिस के अधिकारियों ने मौका निरीक्षण किया और डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया।
हम्म हम्म
तीन बजे के बाद ये जो खबर है पूरे शहर में आग की तरह फैल गई। परिचितों ने परिचितों ने छात्रा के घर, अस्पताल और थाने पहुंचना शुरू कर दिया।
हम्म
शव को मोर्चरी में भेज दिया गया।
हम्म
शाम को चार बजे एस पी केसर सिंह शेखावत, जो Kota के एस पी हैं, उनसे हमारी बात हुई थी तो उन्होंने बताया था कि सत्रह सी आई और चार डी एस पी समेत पूरी पुलिस फोर्स को इस केस पे लगा दिया गया है। करीब चार से पांच अलग अलग अधिकारियों को मोशन मौका निरीक्षण के लिए भेजा गया है और टीमें गठित करके दिल्ली, जयपुर और जहां जहां वो उसके कॉल रिकॉर्ड से सामने आई, जिन जिन लोगों से उनसे बात की है, उन लोगों के घरों में दबिश दी जा रही है। लगातार पूरी रात भर घटनाक्रम चलता रहा।
हम्म
शाम को पांच बजे जैन समाज के लोग, Kota व्यापार संघ के लोग थाने का थाने में पहुंचे, थाने का घेराव किया, आरोपी गिरफ्तार की मांग की। सात बजे के शाम को सात बजे के आसपास मेडिकल बोर्ड ने पोस्टमार्टम हो गया था और भाजपा कांग्रेस से रिलेटेड सारे नेता वहां पर पहुंच गए। अपराधियों, पुलिस अधिकारियों ने परिजनों के समझाइश करना शुरू की और आश्वस्त किया कि हम जल्दी जल्दी इस
प्रणय, लेकिन जिस तरीके से पुलिस ने पुलिस ने जो प्राथमिक दृष्टया अभी तक जो कार्रवाई की है या फिर जांच की है, क्या पुलिस कह रही है कि सिर्फ वो एक व्यक्ति जो गौरव जैन जिसका नाम बताया जा रहा है वो आरोपी है, या फिर इस घटना में कुछ और लोग भी संलिप्त हो सकते हैं? इस इस दिशा में भी पुलिस जांच कर रही है क्या, या फिर पूरी शक?
नहीं, जो फिलहाल फिलहाल जो चीजें सामने आई हैं उसमें केवल एकमात्र गौरव जैन ही वो व्यक्ति है जो जिसने दुष्कर्म का प्रयास किया और हत्या करके फरार हुआ।
जी। हम्म हम्म
ये गौरव जैन के अलावा कोई दूसरा नाम सामने नहीं आया है। उसने न तो अपने कोई दोस्तों की मदद की है ली है और न ही किसी पारिवारिक सदस्य की मदद ली है।
हम्म जी। हम्म
वो उस टाइम पे जब हत्या हुई तब वो घर में अकेला था।
हम्म
पूरी तफ्तीश हो चुकी है इस मामले की, इस इस बिंदु की।
जी
केवल गौरव जैन ही इसमें सामने आ रहा है मुख्य अभियुक्त के रूप में।
बिल्कुल बिल्कुल। चलिए प्रणय, बहुत शुक्रिया फिलहाल तमाम बातचीत के लिए। थे सहयोगी Kota से।